Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो ध्यान दीजिएगा, find the curved surface area, total surface area and volume of a right circular cylinder whose height is 15 centimetre and radius of the base is 7 centimetre. मतलब कि हाइट और रेडियस यदि दे दिया है सिलेंडर का तो बताना है कि curved Surface Area क्या होगा एंड total Surface Area क्या होगा। तो यहाँ तो सिंपल डायरेक्टली पूछ लिया है, कुछ मतलब इसमें टिपिकल नहीं है, तो बस यहाँ पर हम निकाल लेंगे। तो गिवन में दिया हुआ है, given height, given sorry given that height is equal to 15 centimeter and radius is equal to 7 centimeter. Okay, तो पहले यहाँ फाइंड कर लेते हैं फर्स्ट curved Surface Area। तो curved Surface Area का जो फॉर्मूला होता है वो आप जानते हैं कितना होता है। जब हम सरकमफ्रेंस में मल्टीप्लाई कर देते हैं एच से तो निकल जाता है आपका curved Surface Area, मतलब कि two pi r into h. तो टू इंटू पाई की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू बाई सेवन। यहाँ पर यदि कोई भी क्वेश्चन में पाई की वैल्यू ना दी हो तो आप twenty two by seven use कर सकते हैं अप्रोक्सीमेटली। ओके, तो twenty two by seven multiplied by r, r means seven into h, h means fifteen, seven से सेवन कैंसिल हो जाएगा वन टाइम्स में, और ये हो जाएगा फोर्टी फोर, टू टू जब ये फोर्टी फोर हो जाएगा मल्टीप्लाई बाई फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा हो जाएगा सिक्सटी का zero, six carry over and fifteen four जा सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स, तो six hundred sixty centimetre square. Okay, अब निकालते हैं आपका सेकंड क्वेश्चन। बोला है total Surface Area फाइंड करिए, तो लिख लेंगे total Surface Area, total Surface Area equal to क्या हो जाएगा, इसमें क्या करेंगे two pi r into h plus r, ठीक है, मतलब कि curved Surface Area और जो दो बेस होते हैं सिलेंडर के उन दोनों की Surface Area यदि ऐड कर देंगे तब निकलता है total Surface Area, और वो फॉर्मूला यही होता है। फार्मूला में पुट कर दीजिए बस, तो टू इंटू टू ये हो जाएगा twenty two by seven multiplied by r की वैल्यू जो होती है सेवन है दिया हुआ है, और एच की वैल्यू दिया हुआ है फिफ्टीन, और ये दिया है सेवन, सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, और यहाँ हो जाएगा फोर्टी फोर ये दोनों, और यहाँ पे हो जाएगा क्या फिफ्टीन एंड सेवन, ये हो जाएगा ट्वेंटी टू। तो मल्टीप्लाई कर लेंगे फोर्टी फोर में यदि हम ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर टू जा एट, यहाँ से फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, एट सिक्सटीन, सिक्सटीन का सिक्स, वन कैरी ओवर, फोर टू जा एट और one nine, nine six eight, मतलब आ जाएगा nine hundred sixty eight centimetre square. Okay, that's it. अब निकालते हैं थर्ड। थर्ड बोला है find the volume of a right circular cylinder. तो volume of the right circular cylinder is equal to होता है pi R square H. Pi की वैल्यू यूज करेंगे twenty two by seven into R square means seven का square into H means fifteen, तो ट्वेंटी टू बाई सेवन हो जाएगा इंटू सेवन स्क्वायर मीन्स हो जाएगा seven into seven into fifteen, यहाँ से सेवन हो जाएगा सेवन, सेवन सेवन हो जाएगा यहाँ पर, और ये कट जाएगा तो मिलेगा आपको सेवन टू जा फोर्टीन का four, one carry over, seven to जा फोर्टीन और one fifteen into fifteen, fifteen four जा सिक्सटी, सिक्सटी का zero, six carry over, fifteen four जा, सॉरी हाँ फिफ्टीन फाइव जा seventy five, seventy five and six, eighty one, eighty one का one, eight carry over, fifteen one जा फिफ्टीन एंड एट ट्वेंटी थ्री, इतना क्या हो जाएगा centimetre cube, two thousand three hundred ten centimetre cube. तो ये आपके हैं थ्री आंसर्स, तो ये पहला answer, second answer and third answer. Thank you so much for watching, bye.